लानू जी योगी जी राहुल जब बात हजसे बार हो गई तो आज मैंने तुम लोगों को बुनाया है आज तुम लोगों को मेरा पैसा देना ही होगा ये बताओ तुम लोग मेरी किराना दुकान से सारा का सारा सामान लेके उधार खाते रहे अम मैं पैसे मांग रहा हूं पुरन्त तुम्हारा उधार मैं तो चुका दूँगा लालू जी इस बात को तु तुम देख साल से कह रहे हो दो फ़सल निकल चुकी है अभी तक तुमने मेरा उधार तो चुकाया नहीं है उपर से तुम केजरिवाल जी की दुकान से सामान खरीद रहे हो और एक कम से कम मुझे दुकान से सामान खरीटते रहते किराला दुकान से तो मुझे सुकून रहता योगी जी राउल तुम बताओ तुम पैसे कब चुखाओगे मुधी जी कितने पैसी है मेरे ओपर आप बेपाल तू बे परहसान करते रहती हो घर से बुला के लाएहो पताओ कितने रुपई आपके, अब ही चुकाता हूँ मैं सारे के सारे पैसे आपके तुम्हारे उपर योगी जी देल लाग रुपिया, एक लाग पचास अजार रुपई तुम मेरी दुकान से एक लाग पचास अजार रुपई का सामान ले के दो सो रुपे का गरम मसाला ले गए थे दो किलो चीनी ले गए थे पांसो रुपे की हरार की दाल ले गए थे मोधी जी ये बात आप गलत बोले हो हरार की दाल तो मैं पांसो रुपे की नहीं ले गया हूँ मैं सो रुपे की हरार की दाल ले गया था अब तुम कहोगे हजार रुपए की चाबल भी नहीं ले गए थे इस पर्चे में हजार रुपए की चाबल लिखी भी है आप बिल्कुल हजार रुपए की चाबल मैं तो नहीं ले गया था अरे मोधी जी आपने तो योगी जी के गलत रुपए लिख रगे अपने पर्चे पर मेरे ऊपर आपके कितने उधार है मेरे रुपए बताना कहीं मेरे भी तो गलत रुपए नहीं लिख रगे राहूल तुम्हारे उपर 6 लाग का उधार है 6 लाग रुपए का सामान लेकर तुम मेरी किराना दुकान से खा चुकी हो 6 लाग रुपए का मैं क्या सामान खा गया मोधी जी ये खलित भर्चा है मैं इसको नहीं मानता राउल मेरे मुनीम जी यानि की अगलेश जी तुम्हें एक एक सामान बताएंगे क्या क्या तुम मेरी दुकान से ले गए हो अगलेश जी बताएए देखो रावल जी दो साल पहले सबसे पहले तुम एक कुंटिल चावल ले गए थे मोधी जी से और जब तुम्हारे घर का निर्मार हो रहा था तुमने 50,000 रुपे नगत लिए थे मोधी जी की दुकान से अईसे मैं कहां तक पल के जुनाओं इस तरीके से तुम 6,000,000 रुपे का सामान ले गए हो जल्द से जल्द मोधी जी का उधार चुकाओ सब लिखा हुआ है इसमें और मैं लोगो वीडियो को लाइक करो चैनल को सब्सक्राब करो